नमस्कार, मेरा नाम प्रेम है और आप live cities देख रहे हैं। नए शिक्षा भर्ती नियमावली को लेकर लगातार सरकार के कई दल हैं जो विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। हमारे साथ बात करने के लिए CPIML के विधायक sandeep saurav है। आप लोग लगातार लड़ाई लड़ रहे हैं, कहाँ तक लड़ाई पहुंचा?
देखिए, जो नई नियमावली आई है उसमें तो हम लोग सरकार से लगातार ये कह रहे हैं कि अभी जो बहाली सरकार को लंबे समय से पेंडिंग पड़ा हुआ है, तो सातवें चरण की बहाली कायदे से सरकार को पहले कर लेनी चाहिए थी, उसके बाद कोई आप नियमावली लाते हैं। दूसरा उसमें पक्ष है कि जो नियोजित शिक्षक पिछले पंद्रह साल से, बीस साल से, दस साल से जो पढ़ा रहे हैं स्कूलों के अंदर, उनकी परीक्षा लेकर के उनको राज्यकर्मी दर्ज का दर्जा देने की बात सरकार कह रही है, वो कहीं से भी तर्कपूर्ण नहीं है। कहा जा रहा है कि इससे क्वालिटी बढ़ जाएगा। अब जो पुराने शिक्षक हैं उनका परीक्षा लेते हैं, वो परीक्षा में पास करे फेल करे, वो दोबारा से उसी स्कूल में उसी सब्जेक्ट को पढ़ाते रहेंगे।
हम्म,
तो जब कोई आप छांट नहीं रहे हैं किसी भी परीक्षा में, जब आप किसी को छांटते नहीं हैं तो उसमें से क्वालिटी तो आएगा नहीं। आप ये करते कि भाई जो शिक्षक फेल कर जाएंगे उनको हम निकाल देंगे, तो जो पास करेंगे वही रहेंगे, तो स्कूल में क्वालिटी का, एजुकेशन का क्वालिटी बढ़ जाएगा।
निकाल देंगे।
ये आप करते तो एक बात समझ में आती, लेकिन ये आप कर नहीं सकते हैं क्योंकि ये नियम है नहीं। तो आप सिर्फ राज्यकर्मी का दर्जा देने के लिए, जो महागठबंधन की सरकार के घोषणा पत्र में भी था, सरकार सिर्फ राज्यकर्मी का दर्जा देने के लिए एक शर्त जो लगा रही है वो गलत है। और इसको लेकर के हम तमाम वामपंथी पार्टियां जो हैं, सीपीआई, सीपीएम और भाकपा माले जो हमारी पार्टी है, हम लोगों ने सारे दलों से बात की है। राष्ट्रीय जनता दल के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं उनसे बात हुई, जनता दल यूनाइटेड के अध्यक्ष हैं उनसे बात हुई, माननीय मुख्यमंत्री से खुद मैं भी मिला हूँ। और हम लोग सरकार पर दबाव बना रहे हैं कि कम से कम ये शिक्षक वाला जो है इसका तत्काल सोल्यूशन कीजिए। और ये नियमावली में इतना ज़्यादा कन्फ्यूज़न है, जैसे इसमें कन्फ्यूज़न ये है कि ये जो सीटें सरकार ने घोषित की है, क्या इन्हीं सीटों पर शिक्षकों को भी और छात्रों को भी एक साथ परीक्षा देना होगा?
हम्म,
अगर एक साथ देना होगा तो ये रोज़गार कैसे कहलाएगा? अगर सब समूचा पुराना शिक्षक ही इसमें पास करके आ गए तो नई बहाली तो हो ही नहीं।
हम्म, नहीं।
तो रोज़गार देने का जो सरकार का वायदा है उसमें तो एक बड़ा हिस्सा शिक्षक बहाली का है, तो उसको आप फुलफिल नहीं करेंगे अगर, तो ये तो ठीक बात नहीं है। तो वामपंथी पार्टियों का लगातार इस पर दबाव है।
यानी कह सकते हैं कि रोजगार देने वाले मामले में भी घोटाला हो सकता है इस तरीके से होता
अगर ये अगर ये हो जाएगा कि इन्हीं सीटों पर नए अभ्यर्थियों को और पुराने शिक्षकों को कंपटीशन देना है, तो घोटाला ही ना होगा एक तरह का। तो सीटें तो आप भर जाएंगी, लेकिन जो शिक्षक पुराने सीट को छोड़ करके नए सीट में आ जाएंगे तो सीट तो फिर से खाली हो गई। तो ये घोटाला के बजाय इसको आप समझिए ना कि इससे Bihar की जो शिक्षकों की कमी वाली जो स्थिति स्कूलों में बनी हुई है वो इससे भरपाई नहीं होगी।
भरपाई नहीं होगी, पुराने शिक्षक चुन के आ जाएंगे।
तो आप पुराने शिक्षक को पहले रह, रहने दीजिए, उनको राज्यकर्मी का दर्जा दीजिए और नए शिक्षक बहाली में नए अभ्यर्थियों को सिर्फ मौका दिया जाए, ये हम कहना चाहते हैं।
आप तमाम गठबंधन के दल से मिले, बात किए, क्या लगा, कहाँ तक पहुंचा मामला?
देखिए, सरकार इस पे बात कर रही है और मेरे ख्याल से बीच का रास्ता निकल सकता है, तो उसमें देखते हैं क्या हो सकता है।
नए शिक्षक नियमावली को लेकर नए टीचरों को बहाल करना, उसके लिए बीपीएससी के थ्रू एग्जाम देना था। सरकार बीपीएससी है जो पूरा तैयारी कर लिया।
अब देखिए, बीपीएससी से एग्ज़ाम लेना है तो बीपीएससी तो नो डाउट जितने आयोग हैं Bihar के भीतर उसमें सबसे ज़्यादा विश्वसनीय वही आयोग है। बाकी सब आयोग की स्थिति तो हम देख ही रहे हैं। बीपीएससी ने क्या तैयारी की है वो इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट है कि सरकार ने क्या तैयारी की है। जनता जो है वो सरकार से सवाल पूछेगी। तो बीपीएससी नए अभ्यर्थियों के लिए कुछ अगर नियम बना रही है तो हम तो यही चाहेंगे कि उसमें अभ्यर्थियों की बातें सुनी जाए। अगर सरकार अड़ी हुई है कि नहीं हम परीक्षा ही लेंगे तो अभ्यर्थियों की बातें सुनी जाए। लेकिन पहले के जो शिक्षक हैं उनको आप इसी में कंपटीशन करवा दीजिएगा तो कहीं से भी न्यायपूर्ण नहीं होगा। तो इसलिए उनको अलग किया जाए।
जी,
हाँ, उनको अलग किया जाए और उनको राज्यकर्मी का दर्जा सीधे दिया जाए।
यानी अलग से उनको राज्यकर्मी का दर्जा दिया जाए और नया बहाली अलग सिरे से किया जाए,
हाँ, नए बहाली में भी आप सबको राज्यकर्मी के रूप में ही बहाल कर रहे हैं। तो पूरे हम ये कह रहे हैं कि किसी स्कूल में अगर आप समझिए कि पहले से एक परमानेंट शिक्षक हैं जो चौंतीस हज़ार शिक्षक हैं, उसके अलावा गेस्ट टीचर वहाँ पर पहले से पढ़े हुए हैं। अब बीपीएससी एग्जाम लेके लेके तीन कैटेगरी और आप बना देंगे। जो बीपीएससी कंपटीशन में पास कर जाएंगे वो एक अलग कैटेगरी बनेगा, जो फेल कर जाएंगे उनको राज्यकर्मी का दर्जा मिलेगा नहीं, वो नियोजित शिक्षक ही रह जाएंगे तो एक अलग कैटेगरी बनेगा, और जो अप्लाई ही नहीं करेगा वो एक और अलग कैटेगरी रहेगा।
अलग कैटेगरी बने।
तो पांच लेयर्स में स्कूलों को अगर आप बांट देंगे तो एक स्कूल में पाँच पाँच नियमावली से शिक्षक रहेंगे तो वहाँ पे लोकतंत्र कैसे रहेगा? सोचने वाली बात है। हम तो चाहते हैं कि समान रूप से एक तरह के शिक्षक सब जगह रहें। ठीक है, जिनका अनुभव ज़्यादा है और जिनका इंक्रीमेंट ज़्यादा बनता है उनको सैलरी ज़्यादा मिलेगा, लेकिन कैटेगरी एक ही रहे शिक्षकों का। ये सरकार को करना चाहिए, इस दिशा में सोचना चाहिए।
जी, तो ये CPIML के विधायक Sandeep Saurav थे, तमाम सवालों के जवाब दिए। बाकी की तमाम खबरों के बने रहे live city के साथ। धन्यवाद।